हे गाइस, स्वागत है आपका एक नए वीडियो में, saksham mahajan this side. तो यार इस वीडियो में ना आज मैं आपको कुछ ऐसी चीज़ें बताने वाला हूँ जो अगर आप एक कॉलेज में फ्रेशर हो ना, यानी कि फर्स्ट सेमेस्टर में आए हो, सेकंड सेमेस्टर में आए हो, मोर इंपॉर्टेंटली अगर आपने अपनी कॉलेज जर्नी की अभी अभी शुरुआत की हुई है, तो कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो आपके साथ आने वाले फ्यूचर में डेफिनेटली होंगी और ज़रूर होंगी, और उन चीज़ों को आप ना चाह कर भी नज़रअंदाज नहीं कर पाओगे। और वो क्या चीज़ें हैं उनके बारे में मैं आपको आने वाले मिनटों में बताता रहूँगा। लेकिन उन चीज़ों को बताने से पहले यार मैं आपसे ना कुछ एक क्वेश्चन पूछना चाहता हूँ, और वो क्वेश्चन ये है कि आपको इंग्लिश बोलने में डर लगता है, राइट? अगर अब आपको डर लगता है इंग्लिश बोलने में तो भी ठीक है, अगर आपको डर नहीं लगता है इंग्लिश बोलने में तो भी ठीक है। अगर आप एक ऐसे इंसान हो ना जो ये चीज़ सोचता है कि यार मैं तो एक गांव वाले एरिया से उठकर अब सीधा कॉलेज लाइफ में जाने वाला हूँ, जो कॉलेज एक शहर में होगा जहाँ पर टीचर्स और स्टूडेंट्स सभी इंग्लिश में बात करते होंगे, और मैं इंग्लिश में इसलिए नहीं बात कर पाता हूँ क्योंकि मैं एक गाँव वाले एरिया से आता हूँ, तो आप गलत हो। अगर आप ऐसा सोचते हो यार कि मैं इंग्लिश इसलिए नहीं बोल पाता हूँ क्योंकि जिस स्कूल से मैं आया हूँ तो वहाँ पर किसी भी तरीके के कोई टीचर्स या फिर मेरे दोस्त इंग्लिश में बात ही नहीं करते थे, तो भी आप गलत हो। मोर इंपॉर्टेंटली अगर आप ऐसा सोचते हो यार कि किसी से इंग्लिश में बात करते वक्त जो उसका सेंटेंस है, यानी कि जो मुझे रिप्लाई देना है, वो मैं दिमाग में इंग्लिश में तो बना लेता हूँ, लेकिन वो किसी रीज़न की वजह से यार मेरे मुंह से बाहर ही नहीं निकलता है। अब यार ये सब चीज़ें मैं आपको क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि आज से तीन साल पहले ना मैं भी आप ही की जगह पे था जब मैंने कॉलेज लाइफ की अपनी शुरुआत की हुई थी। मेरे दिमाग में भी बहुत सारे डाउट्स थे, मेरे को डर लगता था इंग्लिश बोलने में, लेकिन इन तीन सालों में यार मैंने अपनी इंग्लिश को बहुत ज़्यादा इंप्रूव किया हुआ है, और मैं कॉन्फिडेंटली ये चीज़ कह सकता हूँ कि आज के टाइम पर चाहे कोई इंटरव्यू हो या फिर कोई एक ऐसा इंसान हो जो सिर्फ इंग्लिश में बात करता हो मुझसे, मैं कॉन्फिडेंटली उससे बात कर सकता हूँ, इंग्लिश में कम्युनिकेट कर सकता हूँ। तो यार इस वीडियो में ना मैं अपने पिछले तीन साल के एक्सपीरियंस को ना बिल्कुल समराइज करके एक छोटे से तरीके में आपको इन छोटे से मिनटों में समझाने की कोशिश करूंगा। और मैं इस चीज़ की गारंटी देता हूँ कि अगर आप मेरी स्टोरी को, मेरी इस वीडियो को एंड तक देखोगे ना, और अगर हर एक स्टेप को बताए हुए फॉलो करोगे ना अपने फर्स्ट सेमेस्टर से, तो इस चीज़ की मैं गारंटी दे सकता हूँ यार कि तुम भी अपनी इंग्लिश को इंप्रूव कर लोगे, तुम्हें इंग्लिश बोलने से डर नहीं लगेगा। तो यार वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना अगर आप मेरी स्टोरी को सुनना चाहते हो। तो यार ये जो तस्वीर आप देख रहे हो ये है फोर्टीन्थ ऑफ अगस्त 2019 की, और ये था मेरे होम टाउन में मेरा आखिरी दिन। और ये जो आप तस्वीर देख रहे हो ये है ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ अगस्त 2019 की, जो कि मेरा Maharishi Markandeshwar University में पहली क्लास का पहला दिन था। तो यार इस पहली क्लास में जो मेरे थोड़े से दोस्त बने हुए थे, जो मेरे साथ लड़का बैठा हुआ था उसी के साथ हाय हेलो हो रही थी। और पहली ही क्लास, जैसे कि आपको पता है कि इंट्रोडक्शन क्लास होती है, तो उस दिन पे क्या हुआ था कि टीचर्स आए हमारी क्लास में, एक मैम आए थे और मैम ने उस दिन इंट्रोडक्शन हम सबसे पूछा। तो लेकिन मैम ने ये चीज़ नहीं कही हमको कि आप क्लास के सामने आओ और अपना इंट्रोडक्शन दो। मैम ने हमें ये चीज़ कही कि आप अपना इंट्रोडक्शन लिखो कॉपी के ऊपर। और यार ये जो आप तस्वीर देख रहे हो ये मेरा वो इंट्रोडक्शन था जो मैंने उस दिन लिखा हुआ था। आप वीडियो को पॉज करके इस इंट्रोडक्शन को देख भी सकते हो, पढ़ भी सकते हो, और आप देख सकते हो कि मैंने क्या क्या गलतियाँ की हुई हैं, कैसे कैसे क्या लिखा हुआ है। उस टाइम पे मुझे इंग्लिश बोलने से डर लगता था यार, मैं इंग्लिश में बात नहीं कर पाता था। यार उस फर्स्ट सेमेस्टर में क्या था कि हम जितने भी नए नए फ्रेशर्स आए थे ना, तो हमें डिफरेंट डिफरेंट सेक्शंस के अंदर डिवाइड किया गया था। और सेक्शंस थी जैसे A section, B section, C section, D section, ई सेक्शन और एफ सेक्शन। और जो मेरा नाम था, जो मेरे मतलब मैंने एडमिशन कराए हुए थी, उसके बेसिस पे मेरे को मिला हुआ था डी सेक्शन, ठीक है। अब इन सभी सेक्शंस के अंदर ना तीन तीन ग्रुप्स हुआ करते थे, जैसे A one, A two, A three, और ऐसे ही बेसिस पे मुझे कौन सा ग्रुप मिला हुआ था, डी थ्री, ठीक है। तो उस दिन क्या हुआ था कि जो हमारा थर्ड लेक्चर था ना, तो थर्ड लेक्चर में हम सभी सेक्शंस के बच्चों को ना इकट्ठे बिठाया गया था, यानी कि डी वन, डी टू और डी थ्री वाले बच्चों को ना एक ही क्लास में बिठाया गया था। अब जो फर्स्ट लेक्चर था ना, जब हम इंट्रोडक्शन दे रहे थे, तो वहां पर सिर्फ और सिर्फ डी थ्री वाले बच्चे थे। तो वहां पर मुझे कौन से बच्चे देखने को मिले, जैसे हरियाणा के बच्चे देखने को मिले, जम्मू का एक लड़का देखने को मिला था, बाकी सारे बिहार के बच्चे देखने को मिले थे। जब मैं उस थर्ड क्लास में गया ना, तो यार मैं बहुत ज़्यादा शॉक हो गया था उस दिन, सही में बोलता हूँ, क्योंकि जब मैंने क्लास में एंटर किया ना, तो वहाँ पर मुझे ना तीन चार ऐसे चेहरे मिले लड़के लड़कियों के, जो ना बिल्कुल अलग थे, जो मैं पहली बार अपनी ज़िंदगी में देख रहा था। बाद में जाकर ये चीज़ पता चली कि वो बच्चे नेपाल के थे और भूटान के थे। जब हमारी क्लास वगैरह हो रही थी ना, और जब हमारी थर्ड लेक्चर के मैम आए, तो यार मैं ना बहुत ज़्यादा सरप्राइज़ हुआ था उन बच्चों को देख के, क्योंकि वो बच्चे मेजॉरिटली इंग्लिश में बात कर रहे थे और मैं एक ऐसा बच्चा था यार जो हमेशा से इंग्लिश में बात करना चाहता था लेकिन कर नहीं पाया। उस थर्ड लेक्चर में ना पूरे I guess जो स्ट्रेंथ होगी ना स्टूडेंट्स की, वो रही होगी सिक्सटी से सेवन स्टूडेंट्स की, और वहाँ पर सिर्फ और सिर्फ वो चार ऐसे बच्चे थे जो सिर्फ इंग्लिश में बात कर रहे थे। और उनमें से एक लड़का था यार जिसको देख के ना मैं बहुत ज़्यादा इंस्पायर हुआ था। उस लड़के का नाम था चेंचो। चेंचो भूटान से आया था, ठीक है। और जो उसका इंग्लिश का बात करने का तरीका था ना, वैसा सेम टू सेम तरीका मुझे चाहिए था, क्योंकि मैं कहीं ना कहीं पर उससे ना जेलस फील कर रहा था कि यार उसका इतना फ्लो अच्छा कैसे है और मेरा फ्लो अच्छा क्यों नहीं है। यानी कि मुझे डर लगता था इंग्लिश में बात करने के लिए। अब अगर मैं इंग्लिश को इंप्रूव करना चाहता था ना, तो मुझे पता था कि दो ही तरीके से की जा सकती है। या तो मैं खुद चेंचो के पास जाता और उससे बात करता और तब जाके मेरी थोड़ी हमारी मतलब कॉन्वर्सेशन स्टार्ट हो जाती, या तो चेंचो मेरे पास आता। अब जो दूसरा केस था कि चेंचो मेरे पास आता, तो वो तो होने वाला था नहीं, क्योंकि शुरुआती तौर पे हर एक बच्चा दूसरे से घुलने मिलने में टाइम मिल लेता है। तो यार जब तक ये चीज़ें मैं अपने दिमाग में सोच रहा था ना कि यार मैं चेंचो से जाकर बात करूँगा, मेरा भी इंग्लिश का फ्लो इंप्रूव होगा, तब तक हमारी मैम आ गई, तब तक हमारा लेक्चर वगैरह शुरू हो गया। अब उन सत्तर बच्चों के बीच में जाकर और मैम के सामने जाकर चेंचो से बात करना, वो भी इंग्लिश में उसे हाई कहना, हेलो कहना, कॉन्वर्जेशन को स्टार्ट करने की हिम्मत मेरे अंदर नहीं थी। तो मैंने एक प्लान बनाया। मैंने ये चीज़ कही कि यार जैसे ही हमारा लेक्चर खत्म होगा तो हमें पता था कि इसके बाद हमें हॉस्टल चले जाना है। तो चेंचो का हॉस्टल मेरे हॉस्टल से पहले आता था, तो मैंने ये चीज़ सोची कि मैं उससे बात करने की कोशिश करूंगा ताकि हम दोनों दोस्त बन जाए। तो जैसे ही हमारा लेक्चर खत्म हुआ तो चेंचो और अपने दोस्तों के साथ वो डिपार्टमेंट से बाहर निकल गया। तो मैं अपने दोस्तों के साथ आ रहा था, तो मैंने उनको बोला कि मैं निकलता हूँ। तो मैं जल्दी जल्दी चेंचो के पास गया और मैंने उसको पीछे से जाकर बोला कि hi buddy, how are you. क्योंकि ये जो छोटे छोटे वर्ड्स होते हैं ना, जैसे hi, how are you, where are you going, यार इतनी बेसिक इंग्लिश तो सबको आती है, ठीक है। तो यार जैसे ही वो आगे जा रहा था तो मैंने उससे जाकर बोला hi bro, how are you. तो उसने आगे से रिप्लाई किया hi I am good, what about you. तो मैंने ना थोड़ा सा हिचकिचाते हुए रिप्लाई दिया या या Yeah I am good, where are you going, how is like life in MMU, how is your first day. तो बड़ा हिचकिचाते हुए मैंने ये सब वर्ड्स उससे कहे। तो उससे क्या हुआ कि ना हमारी थोड़ी थोड़ी बातें होना शुरू हो गई। अब वो तो पूरा प्रॉपर इंग्लिश के फ्लो में मुझे मतलब रिप्लाई दिया करता था, लेकिन ना मैं टूटी फूटी इंग्लिश के साथ उससे बात किया करता था। अब शुरुआती दिनों में जब तुम ऐसे किसी से बात करना शुरू करोगे ना, तो वो जो हमें दिमाग में कीड़ा होता है ना कि यार ये बंदा मेरे बारे में क्या सोचेगा, तो वो शुरुआती कॉलेज दिनों में ना ऐसा कुछ भी नहीं होता है। क्यों? क्योंकि ना ही तुम अगले वाले इंसान को जानते हो और ना ही वो इंसान तुम्हें जानता है, तो वो जो जज करने वाला फैक्टर होता है ना वो आता ही नहीं है। तो यार पहला दिन ऐसे बीता, दूसरे दिन पे चेंचो से थोड़ी और बात होना शुरू हुई। उसके बाद हमारे कॉलेज में फेस्ट वगैरह आए तो हम थोड़े और दोस्त मतलब बनते गए, तो इंग्लिश में बात करने का ना वो फ्लो बनता गया। लेकिन मैं जब हॉस्टल में आता था ना, तो ना मैंने तीन चार ऐसे वर्ड्स, तीन चार ऐसी लाइन्स लिख ली हुई थी जो मुझे पता था कि ऑन अ डेली बेसिस तो मेरे को हर एक इंसान से पूछनी ही चाहिए। जैसे कि उन दो तीन दिनों के बाद ना मैंने क्या किया था, अगर मैं किसी भी इंसान से मिलता था ना तो मैं उसे ये नहीं कहता था कि और भाई क्या हाल है, मैं उसे हमेशा ये चीज़ पूछता था, hi bro how are you. ऐसे ही दो तीन लाइंस मैंने और बनाई हुई थी कि I am fine, what about you, where are you going, are you going to the mess tonight, so like how is life in MMU, are you enjoying these days here. तो ना ये छोटी छोटी मैंने लाइंस बना ली हुई थी और मैं रट लेता था दिमाग के अंदर कि ये जाके मैंने बोलनी है और ऐसे ऐसे, ताकि अगले वाले बंदे को लगे कि मैं कॉन्फिडेंट हूँ। ऐसे ही ना हॉस्टल के अंदर मेरे दिन बीतते गए। अब जो मैं अपने रूम में अपना टाइम स्पेंड किया करता था तो मैं थोड़ा थोड़ा टाइम चेंचो के रूम में स्पेंड करने लगा। और जैसे जैसे हम दोस्त बनते गए ना तो मेरे को उसकी फैमिली के बारे में पता चलने लगा, वो मेरे बारे में जानने लगा। तो जैसे जैसे हम दोस्त बनते गए ना, तो अब अगर मैं मिस्टेक्स किया करता था ना तो चेंचो मेरे ऊपर हंसता था, क्योंकि उसे ये चीज़ पता चल गई थी कि मुझे सही तरीके से इंग्लिश बोलना नहीं आता था। तो जब भी मैं कोई गलती कर देता था ना तो चेंचो मुझे ना मतलब करेक्ट करता था उस टाइम पे और हंसता भी था मेरे ऊपर। और यार उस मोमेंट पे ना मैंने कभी भी शर्म नहीं की। नंबर वन फैक्टर ये रहा मेरी ज़िंदगी के अंदर कि मैंने इंग्लिश को इंप्रूव किया हुआ है, वो इस वे में किया हुआ है कि मैंने कभी भी शर्म नहीं की कि अगर मैं गलत भी बोल देता हूँ ना तो अगला वाला इंसान क्या सोचेगा मेरे बारे में। ये चीज़ की सबसे बड़ी इंपॉर्टेंस है मेरी ज़िंदगी में कि मैंने कभी भी सोचा नहीं कि वो वाला इंसान मेरे बारे में क्या सोचेगा। अब मुझे इस चीज़ के बारे में तो पता था कि यार चेंचो के साथ तो मैं हर दिन तो रह नहीं सकता, इसलिए मेरे को इंग्लिश तो इंप्रूव करनी पड़ेगी। अब मेरे दोस्त बनने लगे थे जम्मू एंड कश्मीर के, उसके नेपाल के बनने लगे थे, तो ना हम दोनों के बीच में थोड़ा दोस्ती का ना गैप आने लगा था, क्योंकि वो अपने दोस्तों के साथ रहने लगा था, मैं अपने दोस्तों के साथ रहने लगा था। तो ये चीज़ मैंने डिसाइड की यार कि अपने दोस्तों के साथ इंग्लिश में बात करना शुरू करेंगे। वही छोटे छोटे वर्ड्स, वही छोटे छोटे सेंटेंसेस को मैं रट लेता था। अब तक तो मेरे वो सेंटेंसेस मुझे रटने की भी ज़रूरत नहीं थी, मेरे ज़बान पे बैठ गए थे। तो मैं उनसे बात करता था, वो इंग्लिश का फ्लो थोड़ा थोड़ा उनके साथ होने लगा, ठीक है। फर्स्ट सेमेस्टर में क्या हुआ कि जो मेरे रूममेट के साथ मैंने अपना रूम चेंज किया हुआ था ना, मैंने अपने रूममेट के साथ इंग्लिश में बात करना शुरू कर दिया, क्योंकि तुम्हारा रूममेट ना एक ऐसा इंसान होगा तुम्हारी कॉलेज जर्नी के अंदर जिसने तुम्हें रोते हुए भी देखा होगा, हंसते हुए भी देखा होगा, बाथरूम में गाने गाते हुए देखा होगा, तुम्हें नंगा भी देखा हुआ होगा। तो तुम्हारे रूममेट के साथ ना तुम्हें शर्म नहीं करनी चाहिए। और मैंने भी अपने रूममेट के साथ यही किया। हम बात कर वगैरह करते रहते थे, इंग्लिश में रिप्लाई देते रहते थे।
मैं उसको बोलता था कि यार चल एक काम करते हैं, अब से इंग्लिश में बात करना शुरू करेंगे। तो वो बोलता था नहीं यार बकचोदी मत कर, बकचोदी मत कर। लेकिन मैंने कभी भी इंग्लिश के अंदर बात करना नहीं छोड़ा। ये छोटे छोटे चेंजेस जो मैंने अपनी लाइफ के अंदर किए ना, ये मेरे इंग्लिश के फ़्लो को डेली बेसिस पे इंप्रूव कर रहे थे। जहाँ पर मैं पहले हिंदी मूवीज़ को देखा करता था, अब मैंने इंग्लिश मूवीज़ को देखना शुरू कर दिया सबटाइटल्स के साथ। समझ नहीं आता था कि क्या बोल रहे हैं, लेकिन देखता रहता था, देखता रहता था, देखता रहता था। आहिस्ता आहिस्ता इंग्लिश गाने सुनना शुरू कर दिए, नॉवेल्स पढ़ना शुरू कर दिए। टाइम टू टाइम के साथ मेरी इंग्लिश इंप्रूव होती गई। और यार अगर आप मेरे डेली व्यूअर हो तो आपको पता होगा कि यार मैंने एक महीना पहले एक चैलेंज लिया था अपने लिए कि मैं छः दिनों तक सिर्फ और सिर्फ इंग्लिश में बात किया करूँगा। वो चैलेंज मैंने क्यों लिया था? मैं अपने यूट्यूब चैनल पे कोई कंटेंट नहीं भरना चाहता था कि यार मेरे चैनल पे वीडियोस भरी हुई हो। मैं सिर्फ और सिर्फ वो इसलिए करना चाहता था ताकि मैं इंप्रूव कर सकूं खुद को। और यार आज तीन सालों के बाद ना ये चीज़ समझ आती है कि यार वो जो स्टेप्स छोटे छोटे उठाए हुए थे ना, जहाँ पर मैं सोचता था कि लोग क्या सोचेंगे, अगर वो सोचता रहता और वो कदम नहीं ना उठाता, मैं इंग्लिश के अंदर कभी भी इंप्रूव नहीं कर पाता। मॉरल ये है यार कि लोग आपको पता है क्या बोलते हैं कि आप शीशे के अंदर जाओ, खुद से इंग्लिश के अंदर बात करना शुरू कर दो, आपकी इंग्लिश इंप्रूव हो जाएगी। आप नॉवल पढ़ना शुरू कर दो, इंग्लिश मूवीज़ देखना शुरू कर दो। हाँ, ये सब चीज़ें वर्क करती हैं, लेकिन जो सबसे ज़्यादा चीज़ तुम्हें मदद करेगी वो है एग्जीक्यूशन। जब तक तुम इंग्लिश में बात करना स्टार्ट नहीं ना करोगे वो नहीं होगा यार, इंग्लिश में तुम बात नहीं कर पाओगे। अपनी कॉलेज लाइफ में अगर तुम्हें इंग्लिश इंप्रूव करनी है ना, तो अपने बेस्ट फ्रेंड से शुरुआत करो, जो तुम्हारा रूममेट होगा ना उससे शुरुआत करो। शर्म, वो लोग क्या सोचेंगे, वो लोग क्या सोचेंगे जब मैं टूटी फूटी इंग्लिश बोलूंगा, फ़र्क नहीं पड़ता है यार। डेली बेसिस पे ये सब जो स्टेप्स फॉलो करोगे ना, जैसे मैंने स्टेप्स फॉलो किए हैं, अपने दोस्तों के साथ बात करना शुरू करोगे, तो इवेंचुअली एक दो साल, दो तीन साल के बाद ना पीछे मुड़कर देखोगे, जैसे आज मैं देखता हूँ और ये चीज़ सोचता हूँ यार ये सब चीज़ें तो कितनी ज़्यादा आसान थी, सिर्फ वो दिमाग में डर था कि लोग क्या सोचेंगे। लेकिन एंड ऑफ द डे में यार किसी ने कुछ नहीं कहा, लोगों लोग थोड़े से हंसे भी, लेकिन फ़र्क नहीं पड़ा यार, मेरे को कुछ भी नहीं फ़र्क पड़ा उस चीज़ से। और इसी तरीके से यार यही एब्सोल्युटली तरीका है कि इंग्लिश को इम्प्रूव करने का। तो यार यही थी मेरी एक छोटी सी जर्नी जहाँ पर मैंने इंग्लिश इंप्रूव की है अपनी। अगर आप इन्हीं स्टेप्स को फॉलो करोगे ना, अपने दोस्तों के साथ डेली बेसिस पे इंग्लिश पे बात करना शुरू करोगे और दिमाग से ये अपना कीड़ा निकाल दोगे कि वो लोग क्या सोच रहे हैं, तुम डेफिनेटली यार आने वाले सालों में अपनी इंग्लिश इंप्रूव कर लोगे। आई होप इस वीडियो से यार आपको वैल्यू मिली हुई हो। अगर आपको अच्छा लगा वीडियो तो आप इस वीडियो को लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। अगर आपको ज़्यादा अच्छा लगा तो आप अपने किसी एक ऐसे दोस्त के साथ शेयर कर सकते हो जो इस इंग्लिश बोलने की डर वाली प्रॉब्लम को फेस कर रहा है। Till then I will see you all in the next video. Saksham Mahajan this side, peace.